हेलो व्यूअर्स, दोस्तों जैसे ही हम सब लोग जानते हैं ये गुरुवार को धोनी का ऑपरेशन हुआ है मुंबई की धीरूभाई अंबानी कोकिलाबेन हॉस्पिटल में सर्जन दिनेश पारदीवाला के पास। दिनेश पारदीवाला जिन्होंने इससे पहले ऋषभ पंत का भी सर्जरी किया था। तो गुरुवार के बाद आज तीन दिन के बाद धोनी ने आफ्टर सर्जरी उन्होंने सामने आया और उन्होंने ट्विटर में एक फ़ोटो पोस्ट किया है जिसमें एक दोस्त के साथ उन्होंने साउथ इंडियन खाना खा रहा है, जिसमें इडली है, मेदू वड़ा है और हंस रहा है धोनी भाई। यानी इसको देखकर लगता है धोनी का जो सर्जरी हुआ है वो सक्सेसफुली हुआ है। और csk का सीईओ काशी ने भी इस बात की पुष्टिकरण किया है कि आफ्टर सर्जरी लगता है धोनी ठीक ठाक है। तो इससे पहले हम सब लोग जानते हैं कि ipl2023 में धोनी ने 100% फिट नहीं थे, knee surgery को नी पेन के लेकर उन्होंने खेला था, तो उसका असर पड़ा था उसका बैटिंग पे। csk का जो कोच फ्लेमिंग ने इस बात को पुष्टिकरण किया है बार बार जो धोनी 100% फिट नहीं है, लेकिन वो टीम के लिए खेल रहा है। लेकिन फिर भी फाइनल में क्या शानदार भाई गिल को स्टंपिंग किया है, ये धोनी मैजिक अभी ख़त्म नहीं हुआ है। और इसको देखकर फाइनल और सारी आईपीएल का सीजन में धोनी का, धोनी को सिर्फ csk नहीं बाकी दर्शकों ने भी इतना प्यार दिया है। तो धोनी, उन्होंने भी धोनी जैसे लोग भी इमोशनल हो गया है और उन्होंने बोला कि हमको इसलिए दोबारा सोचना पड़ रहा है, क्या अपना सपोर्टर्स को वो कुछ गिफ्ट देना चाहता है। यानी शायद वो 2024 का आईपीएल में भी खेल सकता है, क्योंकि हर्ष भोगले ने जब उनको क्वेश्चन किया था तो उन्होंने बोला जब मेरे पास 6-7 महीना है तो मैं इसके लेकर इस टाइम में डिसीजन ले सकता हूँ। तो आईपीएल की तुरंत बाद धोनी ने अपना नी का सर्जरी किया है, इससे लगता है जो पॉजिटिव है वो खेलना चाहेगा अगली आईपीएल में। तो get well soon Dhoni, माही भाई, सी यू अगेन, थैंक.